देखो अब हिंदी के जो बचे हुए टॉपिक्स हैं वो मैं कंप्लीट कराऊंगा, ठीक है। जो भी आपके टॉपिक्स हैं और जो टॉपिक्स हो चुके हैं अगर उसमें किसी भी तरीके की प्रॉब्लम है वो भी मैं सॉल्व कराऊंगा, ठीक है। तो आज का जो हमने टॉपिक लिया है वो है वाक्य, ठीक है। वाक्य के बारे में देखेंगे और वाक्यों में हम सभी चीज़ों को जानेंगे, मतलब वाक्यों के कितने प्रकार होते हैं। एक स्टूडेंट का मैसेज आया था मेरे पास में कि सर हमें ये नहीं पता चलता कि कौन सा सरल है, कौन सा मिश्रित है, कौन सा संयुक्त है, इसमें बड़ी समस्या रहती है। आपको बिल्कुल भी समस्या नहीं होगी, मतलब आप देखते ही पहचान लोगे, ठीक है। क्योंकि ये दो क्लास में मैं कंप्लीट करूंगा, सरल संयुक्त मिश्रित वाला अगली क्लास में आएगा और उससे पहले जो वाच्य वाला और इसके जितने भी बेसिक हैं वो आज आपके कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। मैं आपको तरीका भी बता दूंगा और आप इसको कॉन्सेप्चुअली जोड़ोगे तो किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगी, बहुत आसानी से पहचान लोगे। वाच्यों को भी, जो वाच्य होते हैं ना उसमें भी बड़ा कन्फ्यूजन होता है लोगों को, बिल्कुल आराम से पहचान लोगे, देखते ही पहचान लोगे यहाँ पर किस तरीके का वाच्य है। तो चलो शुरुआत करते हैं हम वाक्य की। सबसे पहले तो हम ये जानेंगे कि वाक्य होता क्या है। तो जो शब्द हैं इसको हम पद भी बोलते हैं। तो पदों का ऐसा समूह या शब्दों का ऐसा समूह जो सार्थक भाव को स्पष्ट करता है। ध्यान रखना, शब्दों का ऐसा समूह जो सार्थक भाव को स्पष्ट करता है, मतलब पूरी तरह से उसका भाव हमें पता चल जाता है, वो वाक्य होता है, ठीक है। उसी को हम वाक्य बोलते हैं। जो पूरी तरह से आंशिक भाव प्रकट करे या जो पूरा भाव ना दे वो वाक्य नहीं होता, वो वाक्यांश होता है, जिसको हम पदबंध बोलते हैं। देखो नाम से ही क्लियर है, पदबंध। पदबंध मतलब जो पद है ना, यानी कि जो शब्द है उनको बांधे हुए है वो, तो उसने पदों को बांधा हुआ तो है, यानी कि एक से ज्यादा पद, एक से ज्यादा शब्द बंधे हुए हैं उसके अंदर, लेकिन वो पूरा भाव प्रकट नहीं करेगा, वो वाक्यांश होगा, यानी कि वाक्य का एक अंश होगा, जिसको अभी हम देखेंगे डिस्कशन में, वो वाक्य का अंश होगा। वाक्य का मतलब है जो पूरा अर्थ दे दे, पूरा भाव प्रकट कर दे, वो वाक्य बनता है। यानी कि वाक्य से पहले पदबंध होता है। और आपको पता ही है कि जो सबसे पहले हम देखते हैं वो देखते हैं वर्ण। आपने वर्णमाला पढ़ी है, मैंने भी पढ़ाई है आपको वर्णमाला। तो सबसे पहले वर्ण देखते हैं, वर्ण सबसे छोटी इकाई होती है, उसके बाद अक्षर, फिर शब्द, फिर पदबंध और तब आपका वाक्य मिलता है, ठीक है। अब वाक्य वास्तव में दो, जो आपका एक उद्देश्य, वाक्य के दो हिस्से हैं, वाक्य के दो पार्ट होते हैं, एक होता है उद्देश्य और एक होता है विधेय। उद्देश्य और उसका विस्तार समझ लो, कहीं पर केवल उद्देश्य विधेय दिखेगा, कहीं पर उद्देश्य और उसके विस्तार दिखेंगे, यानी कि एक भाग हो गया उद्देश्य और उद्देश्य के विस्तार और दूसरा हो गया विधेय और विधेय के विस्तार। इसको जरा समझते हैं ये क्या है, ठीक है। उद्देश्य उद्देश्य का विस्तार क्या है और विधेय विधेय का विस्तार क्या है। देखो वाक्य के दो भाग होते हैं, उद्देश्य एवं उद्देश्य का विस्तार और विधेय एवं विधेय का विस्तार। अब जरा समझते हैं उद्देश्य क्या है। जिसके विषय में कुछ कहा जाए वो उद्देश्य है। अब जरा समझो जिसके विषय में, जैसे मैं आपको बताऊं, राम पढ़ रहा है, तो आप बताओ किसके विषय में कहा जा रहा है? राम के विषय में ही तो कहा जा रहा है ना। या आ, आप कोई भी ऐसे देखो, मोहन मेरे घर पर आ रहा है, किसके विषय में कहा जा रहा है? मोहन के विषय में कहा जा रहा है, हैं? तो जिसके विषय में कहा जा रहा है, है जिसके विषय में कहा जा रहा है वो क्या है? वो वो उद्देश्य है। सबसे पहले तो ये ध्यान रखना, जिसके विषय में कहा जा रहा है वो उद्देश्य है, और जो भी कुछ कहा जा रहा है, जैसे मैं आपको बताता हूं कि राम पढ़ रहा है, राम पढ़ रहा है, तो ये किसके विषय में कहा जा रहा है? कौन पढ़ रहा है? राम पढ़ रहा है। तो जिसके विषय में कहा जाता है, मतलब आप मोटे तौर पे समझ सकते हो कि उद्देश्य जो है वो कर्ता होता है, ठीक है। जिसके विषय में कहा जा रहा है वो राम है। अब उसके विषय में क्या कहा जा रहा है? कहा यह जा रहा है कि वो पढ़ रहा है। तो ये जो पढ़ रहा है ना, ये क्या है? ये विधेय और विधेय का विस्तार, यानी उद्देश्य, जो उद्देश्य है और उद्देश्य का विस्तार क्या है वो भी मैं आपको उदाहरण सहित बताऊंगा। उद्देश्य और उद्देश्य के विस्तार के अलावा जो भी कुछ बचता है वो विधेय और विधेय का विस्तार है। यानी कि जिसके विषय में कुछ कहा जाए वो उद्देश्य, और जो कुछ भी कहा जाए वो विधेय। लेकिन इसको उदाहरण से ही समझ सकते हो आप। मैं यहां पर उदाहरण लेता हूं। जैसे मोहन पढ़ता है, मोहन पढ़ता है, इसमें उद्देश्य क्या है? आप बताओ किसके बारे में कहा जा रहा है, किसके बारे में कहा जा रहा है, पहले इसका जवाब बताओ मुझे, तो आपको पता चलेगा मोहन के बारे में ही तो बोला जा रहा है, मोहन पढ़ता है, तो इसका उद्देश्य हो गया मोहन। कौन पढ़ता है भाई? मोहन पढ़ता है, इसका उद्देश्य हो गया मोहन। अब विधेय क्या बचा? तो दूसरा, इसके वाक्य के दो भाग कर लो, एक तो जिसके विषय में कुछ कहा जा रहा है और दूसरा जो भी कुछ कहा जा रहा है। तो इसके विषय में, जिसके विषय में कहा जाए वो मोहन है, और ये तो हो गया हमारा उद्देश्य, और जिसके विषय में जो भी कहा जाए वो क्या है? विधेय है, यानी पढ़ता है, पढ़ता है क्या है? विधेय है। समझ रहे हैं? तो जो हमारा उद्देश्य होता है वो वही होता है जिसके बारे में कहा जाता है, और विधेय क्या होता है? जो भी कहा जाता है, विधेय और उसके विस्तार में जुड़ जाती हैं। जैसे मैं बड़ा उदाहरण लेता हूं जिससे आपको चीजें और क्लियर होंगी। देखो, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल विदेश नीति विषयक भाषण देंगे। अब यहां पर उद्देश्य के साथ उद्देश्य का विस्तार भी है। तो सबसे पहले हम ये समझेंगे कि इसमें उद्देश्य है क्या, उसके बाद में उद्देश्य का विस्तार भी देख लेंगे। क्योंकि हम पूरा अगर बोलेंगे भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये उद्देश्य है, तो ऐसा नहीं होता। इसमें जो मेन निकल के आएगा कोई जिसके बारे में आप बोलोगे, जिसके बारे में कुछ कहा जाएगा, वो एक व्यक्ति होगा, है? तो उसको ही हम उद्देश्य मानेंगे, बाकी उसका विस्तार हो जाएगा। जैसे आप बताओ, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, तो हमारा उद्देश्य क्या हो गया? नरेंद्र मोदी। उद्देश्य क्या हुआ? नरेंद्र मोदी। अब बाकी जो बातें हैं, क्योंकि इनके बारे में क्या कहा जा रहा है, नरेंद्र मोदी के बारे में क्या कहा जा रहा है कि कल विदेश नीति विषयक भाषण देंगे। यानी आप ऐसे समझो, जब उद्देश्य आपका खत्म होता है उसके बाद जो भी कुछ बचता है, जैसे उद्देश्य खत्म हुआ उसके बाद जो भी कुछ बचता है वो विधेय और विधेय का विस्तार होता है। और उद्देश्य जैसे खत्म हुआ, उद्देश्य से पहले जितनी भी चीजें होती हैं वो उद्देश्य का विस्तार होती हैं। तो यहाँ पर आप डेट लाइन, एक लाइन खींच दिया करो कि भाई ये उद्देश्य है। अब उद्देश्य के बाद जो भी आएगा वो विधेय और विधेय का विस्तार होगा, और उद्देश्य से पहले जो भी कुछ होगा वो उद्देश्य का विस्तार होगा। तो यहाँ उद्देश्य का विस्तार हो गया भारत के प्रधानमंत्री, ठीक है। तो उद्देश्य और उद्देश्य का विस्तार दोनों मिलाकर देखा जाए तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, ये उद्देश्य उद्देश्य का विस्तार है, और कल विदेश नीति विषयक भाषण देंगे, ये विधेय और विधेय का विस्तार है, ठीक है। तो चलो देखते हैं आगे, विधेय और इसका विस्तार क्या है। कल विदेश नीति विषयक भाषण देंगे, कल विदेश नीति विषयक भाषण देंगे। अब अगर आप यहां पर देखोगे तो इसमें देंगे ये क्रिया है, क्रिया आप पढ़ ही चुके हो पहले से ही है, जो टॉपिक हो चुके हैं उसमें आपको पता चल जाएगा। अच्छा, ये जो है भाषण, ये कर्म है, ठीक है भाई, क्या देंगे? भाषण देंगे ना, तो कर्म क्या हुआ? देखो ये हमें पता चल जाता है, जैसे सकर्मक और अकर्मक क्रिया आपने पढ़ी होंगी, मैं आपको उसको भी रिवाइज करा दूंगा, है क्वेश्चन पूछ के पता चल जाता है कि कौन सा सकर्मक है और कौन सा अकर्मक है, ठीक है। तो यहाँ जवाब आएगा अगर आपके पास में, तो समझ लेना वो सकर्मक है। जैसे मोहन सोता है, क्या सोता है? तो पता नहीं क्या सोता है, ये तो मोहन है, यानी कि उसका जो असर है वो केवल कर्ता पर है, क्रिया से तो हमें नहीं है जवाब मिला ना, क्या सोता है कुछ नहीं पता चला, तो इसका मतलब ये अकर्मक है, अकर्मक हो गई ना। तो अब यहां हम सकर्मक का मतलब है कि हमें कुछ ना कुछ जवाब मिल जाएगा। जैसे ऐसे समझो कि राम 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 आ, कुछ और लिख लेते हैं हम, कुर्सी, या चलो कुछ और नाम ले लेते हैं, शीला, शीला स्वेटर शीला स्वेटर बुनती है, शीला स्वेटर बुनती है, तो क्या बुनती है? तो शीला नहीं आया ना, स्वेटर आया। आप क्वेश्चन पूछा करो, अगर क्वेश्चन पूछने के बाद आपको जवाब कर्ता के अलावा कुछ मिल रहा है तो समझ लेना कि वो सकर्मक है, वो ही उसका कर्म है, वो ही उसका कर्म है, यानी वहां कर्म मौजूद है। और जहां पर कर्म मौजूद ही नहीं है समझ लेना वो अकर्मक है, जवाब ही नहीं आएगा। जैसे मोहन सोता है, क्या सोता है? तो पता चला क्या तो कुछ है ही नहीं, कौन सोता से निकल रहा है मोहन। अगर चलो क्या को आप मोहन ही मान लो तो उसका फर्क केवल कर्ता पे पड़ रहा है, तो वो अकर्मक है। यहां आपने पूछा शीला स्वेटर बुनती है, तो बुनती है तो ठीक है, क्या बुनती है? स्वेटर। इसका मतलब इसका कर्म क्या आ गया? स्वेटर। ठीक है, तो इससे हमें पता चल जाएगा ये क्या है, ये सकर्मक है। ठीक है, हालांकि अकर्मक सकर्मक आप पढ़ चुके हो पूरा क्रिया। ठीक है, अब यहां पर ये कर्म का विस्तार है, विदेश नीति विषयक, ये कर्म का विस्तार है, तो ये आप इसको समझ जाओगे। अब निम्न वाक्यों में मुख्य कर्म पहचानिए। माँ ने बच्चे को सुलाया, मुख्य कर्म पहचानिए, इसमें कौन सा मुख्य कर्म है? ठीक है, माँ ने बच्चे को सुलाया, इस इसके बारे में बताओ फटाफट कमेंट करके, इसका मुख्य कर्म कौन सा है? ठीक है, दोनों को बताओ, इसका मुख्य कर्म दोनों को पहचानना है। देखो इसमें मैं एक तरीका बता रहा हूं तुम्हें मुख्य कर्म पहचानने का। यहाँ पर सबसे पहले जब मुख्य कर्म की बात होगी, जब आपको लगेगा एक से ज़्यादा कर्म है, आप कर्म भी पढ़ चुके हो ये सारी चीज़ें, इसलिए ये आराम से समझ सकते हो कि जब आपको ये लगे कि यहाँ एक से ज़्यादा कर्म है, जहाँ एक ही कर्म है तो उसमें तो कोई डाउट ही नहीं है, वो ही मुख्य कर्म है। जब एक से ज़्यादा कर्म होते हैं तो उसमें एक मुख्य कर्म होगा और दूसरा गौण कर्म होगा। तो यहाँ पर जो क्रिया के बराबर वाला होता है, जैसे सुलाया, ठीक है, तो किसको सुलाया? बच्चे को सुलाया ना, तो ये जो हमारा है यही हमारा क्या है, मुख्य कर्म है। क्रिया के बराबर वाला ही मुख्य कर्म होता है। जैसे यहाँ पर पढ़ाया, तो किसको क्या पढ़ाया? पाठ पढ़ाया है, पाठ। तो यहाँ ये मुख्य कर्म होता है। तो सबसे पहली बात मैं आपको बता देता हूँ मुख्य कर्म की पहचान क्या है। मुख्य कर्म की पहचान है क्रिया के, क्रिया के बराबर वाला है, क्रिया के बराबर में होगा मुख्य कर्म की पहचान बता रहा हूं मैं। ठीक है, तो ये जो बातें हैं ना, ये आपके सब काम आएंगी वाक्यों के प्रकार में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ एक ही कर्म, मैंने यहाँ इसको एक्सप्लेन भी कर दिए हैं, एक ही कर्म बच्चे को है, अतः यही मुख्य कर्म है। अब यहाँ पर तो एक ही कर्म है बच्चे को, क्योंकि जो माँ है वो करता है, माँ क्या है, करता है। माँ ने बच्चे को सुलाया, तो यहाँ तो एक ही कर्म है, लेकिन यहाँ दो कर्म है। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ दो कर्म है, इस स्थिति में क्रिया के पास वाला ही मुख्य कर्म होता है, अतः इस वाक्य में कर्म या मुख्य कर्म पाठ है तथा छात्रों को जो है वो गौण कर्म हो जाता है। तो जहाँ एक ही कर्म होगा वहाँ तो कोई बात ही नहीं है, लेकिन जहाँ एक से ज्यादा कर्म होगा वहाँ पर आपको देखना है जो क्रिया के बराबर है वही क्या होगा, हमारा मुख्य कर्म होगा। अब देखते हैं वाक्यों का वर्गीकरण। तो वाक्यों का वर्गीकरण हम सबसे पहले प्रधानता की दृष्टि से देखेंगे, और जो वाक्य के जिस रूप से ये ज्ञात हो कि वाक्य में क्रिया द्वारा बताए गए विषय में कर्ता, कर्म अथवा भाव में से कौन प्रधान होता है। भाई कोई वाक्य ऐसा होता है जो कर्म प्रधान होता है, कोई कोई वाक्य ऐसा होता है जो क्रिया प्रधान होता है, ठीक है, कोई वाक्य ऐसा होता है जो कर्ता प्रधान होता है। तो कर्ता, क्रिया और कर्म की प्रधानता के आधार पर हम वाक्यों को तीन भागों में विभाजित करेंगे। इसको हम वाच्य बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, वाच्य। तो वाच्य तीन प्रकार के होते हैं, एक कर्तव्यवाच्य, एक कर्मवाच्य और एक भाववाच्य। भाववाच्य क्या होता है, क्रिया के आधार पर। तो इसको पहले समझना। आज का जो हमारा टॉपिक है वो यही है। इसको कंप्लीट करते ही फिर हम अगली क्लास में सरल वाक्य, मिश्रित वाक्य, संयुक्त वाक्य, जो मतलब बहुत आसानी से आप उसको डील कर लोगे। और ये जो वाच्य है इसका भी मैं ऐसा तरीका बताऊंगा कि बिल्कुल आराम से क्वेश्चन एकदम सही कर पाओगे। तो चलो हम देखते हैं, इसमें वाच्य के तीन भेद होते हैं। सबसे पहले लिखेंगे कर्तव्यवाच्य, इसको लिख लो अपनी कॉपी पर तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, कर्तव्यवाच्य। दूसरा जो हमारा होता है वो कर्मवाच्य होता है और तीसरा होता है भाववाच्य। सिंपल सा तरीका है, जो हमारा कर्तव्यवाच्य होता है उसमें कर्म प्रधान होता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। जो हमारा कर्तव्य सॉरी कर्ता प्रधान होता है, नाम से क्लियर है, कर्तव्यवाच्य जो होता है उसमें कर्ता प्रधान होता है। कर्मवाच्य को भी बिल्कुल नाम से एकदम क्लियर है, इसमें कर्म प्रधान होता है। और भाववाच्य का मतलब जिसमें क्रिया प्रधान हो, तो जिसमें कर्ता प्रधान हो कर्तव्यवाच्य, जिसमें कर्म प्रधान हो कर्मवाच्य, और जिसमें भाव यानी क्रिया प्रधान हो वो भाववाच्य। तो सबसे पहले तो हम इनका जो आधार है, जो क्लासिफिकेशन का या जो इनके विभाजन का आधार है वो क्या है, कर्तव्यवाच्य, यानी कि जहां कर्ता की प्रधानता हो ऐसे वाक्य को हम कर्तव्यवाच्य बोलते हैं, जहां कर्म की प्रधानता हो ऐसे वाक्य को हम कर्मवाच्य बोलते हैं, और जहां क्रिया की प्रधानता हो ऐसे वाक्य को हम वाच्य को हम भाववाच्य बोलते हैं। अब कैसे पहचानोगे भाई, ये तो ठीक है कर्म प्रधान, अब आपको कैसे पता चलेगा कर्म प्रधान? तो एक तो जब आप चीजों को देखोगे अच्छे से, उसके भाव को ढूंढोगे तो पता चल जाएगा। दूसरा एक तरीका मैं आपको बता रहा हूं जिससे आप बहुत आसानी से पहचान लोगे कि किस तरीके का ये वाक्य है।
कारक चिन्ह के द्वारा मैं पहचान का तरीका बता रहा हूं। जो कर्ता प्रधान होता है उसमें ने कारक चिन्ह आ गया, या आपने कोई वाक्य देखा अगर उसमें ने कारक चिन्ह आ गया तो समझ लेना कि वो वाक्य कर्ता प्रधान है, ठीक है, कर्तवाच्य है, कर्ता प्रधान है, कर्तवाच्य है। ने कारक चिन्ह आया या शून्य, यानी कोई कारक चिन्ह ना हो। सिंपल सा तरीका मैं बता रहा हूं कि जो हमारा कर्ता प्रधान वाला होता है, जिसको हम कर्तवाच्य बोलते हैं, उसमें कौन सा कारक चिन्ह आपको देखने को मिलेगा? ने, या कोई नहीं होगा कारक चिन्ह। जब कोई कारक चिन्ह नहीं होगा तो आप उसको कैसे पहचानोगे, मैं उदाहरण देके समझाऊंगा, है तो पता चल जाएगा यहाँ कर्म कर्ता की प्रधानता है, ठीक है। तो यहाँ पर ने कारक चिन्ह होगा या कोई कारक चिन्ह नहीं होगा। क्रिया इसमें कैसी होगी? इसमें सकर्मक और अकर्मक दोनों प्रकार की क्रिया हो सकती है। उदाहरण से हम समझेंगे, पहले आप इस थ्योरी को समझो, ठीक है। तो मैं फिर बता रहा हूं, जो कर्तवाच्य है उसमें पहला कर्ता प्रधान, इसकी पहचान मैं बता रहा हूं, यहां पर ने कारक चिन्ह होगा, बिल्कुल सिंपल, कर्ता ने है, इस तरह से याद रखो, यह होगा ही नहीं, या तो ने कारक चिन्ह होगा या कारक चिन्ह ही नहीं होगा। क्रिया अकर्मक सकर्मक कैसी भी हो सकती है। इसकी पहचान बता रहा हूं, कर्म प्रधान में कर्ता या तो लोप होता है या गौण होता है, क्योंकि यह कर्म की प्रधानता होती है। जब कर्म की प्रधानता है तो कर्ता होगा ही नहीं, या फिर वो गौण होता है, ठीक है, यानी कि प्रधानता कर्म की निकलेगी। तो इसका पहचानने का तरीका जो मैं बता रहा हूं वो है के द्वारा, कर्म के द्वारा है, कर्म के द्वारा। और भाव का मतलब है कि इसमें ज्यादातर, मतलब आप देखोगे कि 90% या इससे भी ज्यादा वाक्य आपको मिलेंगे कि वो नकारात्मक व्यवहार के होते हैं, जैसे उससे चला नहीं जाता, नकारात्मक भाव के होते हैं। यानी इसमें जो भाववाच्य हैं इसमें ज्यादातर वाक्य आपको कैसे मिलेंगे? नकारात्मक, नहीं वाला शब्द इसमें आएगा। लेकिन इसमें आपने जैसे मैंने अभी बोला था उससे, यानी से इसमें जनरली पहचान बन जाएगी, बहुत सिंपल सी पहचान है इसमें से। अगर मोटे तौर पर बात करूं, मतलब जिससे आपके बिल्कुल 90% क्वेश्चन सॉल्व हो जाए ऐसी बात करूं, तो कर्ता ने कर्म के द्वारा भाव से, कर्ता ने कर्म के द्वारा भाव से, बस ऐसा समझ लो, हैं, कर्ता ने कर्म के द्वारा भाव से, इस तरह से आप इसकी पहचान कर सकते हो। यानी कि भाव, भाववाचक में कारक चिन्ह क्या आएगा? से आएगा, ठीक है। और कर्मवाच्य में के द्वारा, कर्मवाच्य में के द्वारा आएगा, और यहां पर कर्तवाच्य में जो होगा वो ने आएगा, ठीक है। इसमें भाववाचक में प्राय अकर्मक क्रिया होती है, प्राय अकर्मक होती है, लेकिन सकर्मक 100% कर्म जो कर्म प्रधान होते हैं उसमें 100% सकर्मक होगी। यानी अगर आपसे पूछे कर्मवाच में किस प्रकार की क्रिया होगी तो हर हालत में सकर्मक होगी, मतलब इनको दोनों को मिलाकर भी आप पहचान सकते हो।
देखो मैं आपको सही तरीका बता रहा हूँ। कभी भी क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो या तो आप ऐसी पहचान लोगे, कर्ता ने कर्म के द्वारा भाव से, बस से होगा तो भाव हो गया। लेकिन अगर कोई उलझन होती है, इसको रीचेक करना, आपको चेक करना है, बिल्कुल ठोस देखना है, तो कर्म वाच्य जो होता है जिसमें कर्म प्रधानता होगी वो सकर्मक जरूर होगा, ठीक है। ये प्राय अकर्मक होते हैं, नकारात्मक होते हैं, ठीक है। हालांकि जो कर्तवाच्य वो सकर्मक अकर्मक कोई सा भी हो सकता है। अब मैं आपको कुछ उदाहरण देता हूं। जैसे यहां पर देखो, दिनेश सोता है, तो सबसे पहले तो मुझे क्रिया का ही रूप बताओ कैसा है, हैं, फिर इसकी बात करेंगे। दिनेश सोता है ये कैसा है, हैं। पहले तो आप मुझे क्रिया का रूप बताओ। तो क्रिया का पहचान में क्या है, मैंने बोला क्रिया के साथ प्रश्न किया करो। जैसे क्या सोता है, आप प्रश्न करोगे क्या सोता है, तो आपको जवाब केवल क्या मिलेगा, कर्ता ही मिलेगा, दिनेश। यानी कि आपको कर्ता के अलावा कुछ और नहीं मिलेगा। तो समझ लेना ये अकर्मक है। जब हम क्वेश्चन करेंगे और उसका प्रभाव केवल कर्ता पे पड़ रहा हो, है, तो समझ लें यानी वह कर्म ही नहीं होगा। तो ये अकर्मक का उदाहरण है, ये अकर्मक क्रिया है। लेकिन मुझे अकर्मक और सकर्मक आपको आज के टॉपिक में नहीं पढ़ाना हूं, मैं जस्ट रिवाइज करा रहा हूं। मुझे आपको वाच्य पढ़ाना है कि ये कैसा है। आप बताओ, दिनेश सोता है, इसमें कोई कारक चिन्ह भी नहीं है, लेकिन फिर भी हमने पहचान लिया कि इसमें किसकी प्रधानता है, दिनेश की। क्या सोता है, दिनेश सोता है, पूरा प्रभाव किस पे पड़ रहा है, दिनेश पे पड़ रहा है। तो यहां पर जो है वो है हमारा कर्तवाच्य, कर्तवाच्य, ये हमें ध्यान रखना कैसा है, कर्तवाच्य। और एक उदाहरण से समझते हैं, आस्था ने किताब पढ़ी, क्या पढ़ी, किताब। तो इसका मतलब है यहां सकर्मक तो है, सकर्मक तो है, क्योंकि किताब पढ़ी ना, आस्था ने किताब पढ़ी, क्या पढ़ी, किताब पढ़ी। तो आस्था नहीं किताब आया आंसर। तो इसका मतलब यह है कि ये सकर्मक तो है, सकर्मक क्रिया तो है, लेकिन हम ये देखें कि इसमें जो मुख्य है वो क्या है, कौन सा प्रधान है ये। तो मैंने एक तरीका भी बताया कि कारक चिन्ह हो तो आप टेंशन ही नहीं लो, ने यानी कर्ता ने, तो आस्था ने है। और अगर आप कारक चिन्ह के बिना बिना भी देखना चाहते हो तो आप यहां पर अंदाजा लगा सकते हो बड़े आराम से कि यहां पर कर्ता प्रधान है, आस्था ने पढ़ी। किसने, आस्था ने, यानी कि आप देखो यहां कर्ता प्रधान हुआ, प्रधानता आस्था की हुई, ठीक है। तो यहां पर मैं पहचान की बात करूं तो ने यहां पर पहचान हो गई और आप पहचान लोगे ये क्या है, कर्तवाच्य, कर्तवाच्य। देखो सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्रित वाक्य पहचानना एकदम आसान है। पहले आप इस भाग को समझ लो, मैं बहुत सिंपल टेक्निक आपको बता दूंगा। आगे देखते हैं, पतंग उड़ रही है। अब देखो पतंग उड़ रही है, आप यहाँ पर देखोगे तो पतंग उड़ रही है। तो आप इसके, ये जो है ना चार, पाँच, छह, इसके बारे में जरा मुझे बताओ कि ये क्या होगा, ठीक है? थोड़ा सा सोचो इसके बारे में, फिर मैं बात करूँ। तीनों जो है हमारे मतलब तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, ठीक है? इसको जो भी स्टेटमेंट है, जो भी वाक्य है, उनको पढ़ो और फिर मुझे बताओ। सोच लो इसका। पतंग उड़ रही है। देखो, सबसे पहले आप ये देखो, मान लो आप क्वेश्चन करोगे, क्या उड़ रही है? आंसर मिलेगा पतंग। लेकिन आप चेक करो, क्या ये करता है? करता तो नहीं है, ये तो कोई निर्जीव चीज है पतंग, क्योंकि ये अपने आप तो नहीं उड़ सकती ना। तो आप यहाँ देखोगे कि ये कर्म है। सिंपल सा मैं आपको तरीका बता रहा हूँ ये चेक करने के लिए कि कर्म क्या है, आप क्वेश्चन किया करो क्रिया से। जैसे मैंने अभी अभी बताया कि मोहन सो रहा है, आप बोलो क्या सो रहा है, तो कोई जवाब नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप क्या को मोहन से कर, वैसे वो क्या का जवाब नहीं है, वो कौन का है, कौन सो रहा है मोहन, तो मोहन तो करता है, तो वह कर्म है ही नहीं, कर्म मिलेगा क्या जवाब करके है। अगर आपसे मैं यहाँ पर पूछूं कि भाई ये बताओ कि यहाँ कर्म कौन है, तो पतंग उड़ रही है, तो क्वेश्चन करो क्या उड़ रही है, मिल जाएगा कर्म। क्या जवाब करने के बाद में अगर करण, अगर आपको जवाब मिल जाता है, क्या का क्वेश्चन करने के बाद अगर जवाब मिल जाता है तो समझ लेना कर्म है। जैसे अभी मैंने उदाहरण दिए थे, तो इस आधार पर आपको पता चल जाएगा कि यह कर्म है। तो नो डाउट ये है तो सकर्मक, सकर्मक तो है, पतंग उड़ रही है, लेकिन यह कर्ता गायब है, कर्ता का लोप है, कर्ता का लोप है। अब आप जरा ध्यान से सुनो, जहां कर्ता का लोप होता है या के द्वारा कारक चिन्ह होता है, सिंपल सा तरीका है, जहां कर्ता का लोप हो जाए या के द्वारा कारक चिन्ह हो तो वो कौन सा वाच्य है, कर्म वाच्य है, कर्म की प्रधानता है वैसे भी, ठीक है। तो जहां कर्ता का लोप हो या के द्वारा हो, ये मैं आपको ट्रिक बता देता हूं, है समझ भी लो लेकिन ट्रिक का सहारा भी लो, क्योंकि ये तरीका है आपको सही वाक्य पकड़ने का, सही वाक्य पकड़ने का। तो यहाँ पतंग उड़ रही है, कर्म है, कर्ता का लोप है, कर्ता है ही नहीं, कौन पतंग उड़ा रहा है हमें नहीं पता है, कर्ता जनरली कौन से भी पता चल जाता है, लेकिन क्या प्रश्न करोगे उसका जो आंसर होता है वो कर्म मिलता है। तो यहाँ पर क्या उड़ रही है, पतंग उड़ रही है, इसका मतलब कर्ता का लोप है। अब सिंपल मैं तरीका बता रहा हूं कर्म वाच्य का, या तो कर्ता का लोप हो या के द्वारा हो, सिंपल कारक चिन्ह या तो के द्वारा हो या तो के द्वारा कारक चिन्ह हो, या कर्ता का लोप ही हो जाए, कर, कारक चिन्ह का नहीं कर्ता का लोप हो जाए। ध्यान रखना, कारक चिन्ह का लोप तो इससे पहले कर्ता जो हमारा कर्तव्यवाच्य था उसमें हो रहा था, कारक चिन्ह का लोप हो या कर्ता ने ने कारक चिन्ह हो, समझ रहे हो ना, ने कारक चिन्ह हो या कारक चिन्ह का लोप हो। तो अब हम कर्म वाच्य को, कर्तव्यवाच्य को देख रहे हैं। अब कर्म वाच्य में क्या है, कर्ता का ही लोप हो गया है या कर्ता गौण हो गया है, कर्ता का लोप हो गया है या गौण हो गया है, मतलब उससे कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है। और एक कंडीशन ये हो सकती है के द्वारा हो तो सिंपल पहचान है। जैसे यहाँ पर सड़क बन रही है, क्या बन रही थी? सड़क। तो इसका मतलब है कि ये क्या है? कर्म है। तो ये सकर्मक तो है ही, लेकिन साथ में ये दोनों ही क्या हो गए? कर्मवाच्य हो गए, कर्मवाच्य। और कर्मवाच्य हमेशा सकर्मक होता है। ये क्या हो गए? कर्मवाच्य, कर्मवाच्य। ठीक है। किसान के द्वारा खेत जोता गया। देखो सिंपल तरीका, के द्वारा आ गया है तो कर्मवाच्य आप कर ही दो, लेकिन फिर भी इसको समझ लो, के द्वारा आ गया तो कर्मवाच्य हो गया, यहां पर भी के द्वारा आ गया तो कर्मवाच्य हो गया, कुछ सोचना ही नहीं है, कर्मवाच्य हो गया। लेकिन फिर भी इसको भाव के रूप में भी देख लो, किसान के द्वारा खेत जोता गया, यानी प्रधानता कर्म की है। क्या जोता गया? खेत, सकर्मक है। क्या जोता गया? खेत, प्रधानता खेत की है। ठीक है, खेत जोता गया। ऐसे ही क्या पढ़ी गई? पुस्तक पढ़ी जा रही है। क्या पढ़ी जा रही है? पुस्तक। तो प्रधानता पुस्तक की है, ऐसे भी पहचान सकते हो। और अदरवाइज मैंने तरीका जो बताया है सिंपल है। देखो मैं फिर बता रहा हूं, बहुत आराम से समझो इन चीजों को, बड़ी महत्वपूर्ण बात है। अगर के द्वारा कारक चिन्ह हो जाए या कर्ता का लोप हो जाए तो समझ लेना आप बहुत आसानी से पकड़ लोगे कि ये कर्मवाच्य है। के द्वारा के तो बड़े आराम से पकड़ लोगे कर्मवाच्य है। अगर ने आ जाए या कारक चिन्ह का लोप ही हो तो उसको चेक कर लेना एक बार। ने आ जाए या कारक चिन्ह का लोप ही हो तो आप भाव फिर भी चेक कर लेना, पता चल जाएगा। ने से तो पता चल ही जाता है कि ये क्या है, वो कर्तवाच्य है। ये क्या हो जाएगा? कर्मवाच्य हो जाएगा। कैसे? के द्वारा आ जाए कारक चिन्ह या कर्ता का ही लोप हो जाए। दोनों उदाहरण मैंने आपको दिखा दिए, बाकी मैं आपको अच्छी प्रैक्टिस कराऊंगा, हैं, मैं बहुत बढ़िया तरीके से आपको प्रैक्टिस भी कराऊंगा। लेकिन आप ये समझ लो ये पूरा टॉपिक दो क्लास का है। मैं आज एक क्लास ले रहा हूँ, एक क्लास कल लूंगा, फिर मैं प्रैक्टिस कराऊंगा। लेकिन मैं आपको एक सलाह फिर दे रहा हूँ कि मैं कितनी भी प्रैक्टिस करा दूं, लेकिन क्लास की एक सीमा होती है प्रैक्टिस करने की, आपको और ज़्यादा प्रैक्टिस करनी चाहिए। तो जो बुक मैंने बताई है आप उसको ले लो और प्रैक्टिस ज़रूर करो। जो टॉपिक मेरे द्वारा कंप्लीट हो उससे प्रैक्टिस करो, आपका कॉन्फिडेंस ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगा। फिर क्या होगा, कॉमन बुक इसलिए बता रहा हूँ, आपके कोई डाउट आएंगे मैं उसको एक्सप्लेन कर दूंगा, कहानी खत्म। रोगी से चला नहीं जाता। अब मैंने आपको एक सिंपल तरीका बताया था, आप दोनों को इसको रिजेक्ट कर दोगे कि ना ये कर्तवाच्य है और ना ये कर्मवाच्य है, तब भी पहुंच सकते हो इस पर। या जितने नकारात्मक शब्द होते हैं ना, नकारात्मक प्रवृत्ति के, नकारात्मक प्रवृत्ति के नहीं, और मैंने पहचान भी बताई है, से इसमें कारक चिन्ह आएगा, तो समझ लेना अगर से कारक चिन्ह आता है तो से कारक चिन्ह से कंफर्म हो जाएगा आपका कि ये क्या है, ये भाववाचक है। जैसे रोगी से चला नहीं जाता, रोगी से चला नहीं जाता, तो नकारात्मक भाव है और से कारक चिन्ह है, तो बड़े आराम से पहचान लोगे कि ये भाववाचक है।
ठीक है, नकारात्मक भी दिख रहा है आपको और से कारक चिन्ह है। तुमसे अच्छे से पढ़ा नहीं जाता, तो फिर वही बात से है और नकारात्मक है, क्या हो गया? भाववाचक हो गया, भाववाचक हो गया। अब मैं आपको इनको बदलना सिखाता हूं। कई बार ऐसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं जिसमें बोला है सबता से नृत्य, सबता ने नृत्य किया, इसको कर्मवाच्य में बदलो, या कोई दूसरा भी आ जाएगा कि भाई इसको भाववाच्य में बदलो। इस तरह से बदलना आना चाहिए। तो अगर आप इसको बदलोगे तो बहुत आसानी से बदल सकते हो, क्योंकि आपको पता है भाववाच्य में, कर्मवाच्य में हमें क्या करना है और किस तरह से हमें चीज़ें को इसमें जोड़ना है। लेकिन जो भाव है पूरे वाक्य का वो वैसा ही रहना चाहिए। मान लो कोई भूतकाल में तो भूतकाल रहना चाहिए, जो जैसा भाव है वैसे ही रहना चाहिए, उसमें कोई बदलाव नहीं हो। बस आप इसमें इस तरह से परिवर्तन कर सकते हो। जैसे सबता ने नृत्य किया, तो ने से पता चला कि अरे ये तो कैसा है, ये तो कर्तवाच्य है, कर्ता ने ना, कर्तवाच्य, सिंपल। कर्ता ने तो कभी नहीं भूलोगे, कर्ता ने कर्म को वाला जो होता है तो कभी नहीं भूलोगे। तो कर्ता ने, अब कर्म का हम कैसे पहचानेंगे? वह के द्वारा आता है, बस ये समझ लो। कर्ता ने मतलब कर्त, जो हमारा कर्तवाच्य की पहचान है वो ने है, लेकिन अगर कर्मवाच्य की पहचान देखोगे तो के द्वारा है, ठीक है, का से आप ध्यान रख लोगे के द्वारा। और अगर आप भाववाच्य की बात करोगे तो से है, ठीक है, से। सबता ने नृत्य किया, लेकिन हमें कर्मवाच्य बनाना है, और कर्मवाच्य के लिए आपको पता है हम के द्वारा जोड़ दें तो हमारा कर्मवाच्य बन जाएगा। तो चलो जोड़ते हैं, आप भी बता सकते हो कमेंट करके बड़े आराम से। आप इसको ऐसे लिख सकते हो, सबता के द्वारा, भाई सबता ने नृत्य किया, सबता के द्वारा नृत्य किया गया। अब गया भी लिखना पड़ेगा ना, नहीं तो आपका वाक्य पूरा नहीं होगा। कुछ चीजें बड़े कॉमन सेंस की होती हैं, हर चीज के नियम कानून लिखते रहोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे। ये अपने आप ही समझ में आ जाएगा, ऑब्जेक्टिव पेपर दे रहे हो, समझ में आ जाएगा कि हाँ इस तरह से ही ये वाक्य बनेगा। के द्वारा आना चाहिए, वाक्य का पूरा भाव आ जाना चाहिए। मान लो आप ऐसे लिख दो सबता के द्वारा नृत्य किया, तो ये कोई सेंटेंस नहीं हुआ ना, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है, किया गया लगाओगे तो इसका भाव वही है जो इसका भाव है। सबता ने नृत्य किया, या आप लिख रहे हो सप्ताह के द्वारा नृत्य किया गया। अब जरा देखो यहाँ पर फर्क आ गया अब दोनों में, क्या किए द्वारा लग गया तो ये कर्मवाच्य हो गया। तो अगर हम कर्तवाच्य से कर्मवाच्य बनाते हैं तो ऐसे बन जाएगा। अगला देखो, मोहन कल किताब पढ़ रहा था, मोहन कल किताब पढ़ रहा था, इसमें कोई कारक चिन्ह नहीं है, लेकिन मोहन कल किताब पढ़ रहा था, यहां अगर आप देखोगे तो हम यहाँ कारक चिन्ह तो यहाँ नहीं है, लेकिन हम यहाँ पर अगर कर्मवाच्य बनाएंगे तो हमें यहाँ के द्वारा लगाना पड़ेगा, जिससे हमारा कर्मवाच्य बन जाए। यह ऑप्शन में जिस तरह से होगा पहचान लोगे। क्या आप लिख सकते हो मोहन के द्वारा, मोहन के द्वारा कल किताब इसी भाव में देना है आपको, ऐसे ही देना है, ऐसा नहीं कल किताब पढ़ी गई थी ना, पढ़ी जा रही थी, क्योंकि पढ़ रहा था तो पढ़ी जा रही थी। मोहन के द्वारा कल किताब पढ़ी जा रही थी, कल किताब पढ़ी जा रही थी। बच्चे शोर मचाएंगे, बच्चे शोर मचाएंगे। आप क्या करोगे, बच्चों के द्वारा एक, अब देखो रामू नहीं दौड़ता है, इसको जरा हाँ पहले इसको पूरा कर लें। बच्चे के द्वारा, यहां बच्चे शोर मचाएंगे तो बच्चों के द्वारा शोर मचाया जाएगा, शोर मचाया जाएगा, है, बच्चे के द्वारा शोर मचाया, बच्चों के द्वारा शोर मचाया जाएगा। भाव वही होना चाहिए, के द्वारा जोड़ दो। अगला है रामू नहीं दौड़ता है। अब इसको भाववाच में बदलना, ये तो कर्मवाच, कर्म में तो आपको पता है के द्वारा जोड़ेंगे। अब भाववाच में क्या होता है, नकारात्मक और से के द्वारा जोड़ा जाता है, हैं, क्या होता है, से और नकारात्मक भाव। तो नकारात्मक तो है ही, लेकिन हम से के द्वारा इसको कैसे जोड़ेंगे? तो जब भी मतलब सामर्थ्य की जनरली बात होती है ना, सामर्थ्य नहीं है इस तरह की, सामर्थ्य में नकारात्मक प्रदर्शिता प्रदर्शित की जाती है, तो समझ लेना वो भाववाच्य के रूप में आपको मिल जाएगा। जैसे रामू नहीं दौड़ता तो आप बोलोगे रामू से, रामू से दौड़ा नहीं जाता है, दौड़ा नहीं जाता है, रामू से दौड़ा नहीं जाता है, ऐसे करोगे, रामू से दौड़ा नहीं जाता है। पार्वती नहीं हंसती थी, तो फिर वही बात से और नकारात्मक बनाया ना है आपको, तो आप लिखोगे पार्वती से हंसा नहीं जाता था, पार्वती से हंसा नहीं जाता था, ठीक है, बन गया से और नकारात्मक भाव। मोहन नहीं सोएगा, मोहन नहीं सोएगा, तो मोहन से, मोहन से सोया नहीं जाएगा। जो आपका वाक्य का काल है वो नहीं बदलोगे, भाव नहीं बदलोगे। मोहन नहीं सोएगा, मोहन से सोया नहीं जाएगा, भाववाच्य में हमने बना दिया, ठीक है। अब देखो रचना की दृष्टि से वर्गीकरण होगा हमारा, इसको मैं नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा। फटाफट आपका सारा कंप्लीट हो जाएगा जो भी बचे हुए टॉपिक हैं। और जो आपके टॉपिक हो चुके हैं, जैसे हम पहले ये सिलेबस का जो बचा हुआ हिस्सा पहले इसको कंप्लीट करते हैं, फिर जो बचे हुए टॉपिक हैं उनमें से आप जो भी बोलोगे कि इसमें हमें कोई समस्या है वो करा लेना। लेकिन मैं तो ये चाहता हूँ कि आप एक बार उसको पढ़ो, जितने भी टॉपिक हो चुके हैं, काफ़ी टॉपिक्स आपके हो चुके हैं, जो बचे हुए हैं बस वो मैं करा दूं, फिर मैं आपको फुल प्रैक्टिस कराना शुरू करा दूं हिंदी का, ठीक है। तो कभी भी देखो अनाउंसमेंट हो सकती है, दिसंबर में एक्सपेक्टेड है आपका वीडियो का एग्जाम, लेकिन लेट हो जाए, जो भी हो जाए, वो आप तैयार रहो हर तरीके से, ठीक है। तो चलो कल मिलते हैं, या नेक्स्ट क्लास हमारी अभी होगी, कल ही होगी, तो हम आगे की बात करेंगे, मतलब आगे आपका जो पूरा टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। कोई डाउट हो यहीं पर कमेंट कर देना।